हम बनाएंगे स्ट्रॉबरी के साथ में स्ट्रॉबरी फिरनी जा चावल और स्ट्रॉबरी दोनों तो fresh strawberries वाह और चावल फ्रेश चावल तो सूखरी होते है ना उसको करीब एग घंटा पानी के अधर बिगोएं और उसके बाद चावल को पीस ले ये देखिए चावल पिसा ह तो एकदम महीन नहीं पिसे थोड़ा सा मोटा रखें यह जो पिसा हुआ है इससे भी थोड़ा सा मोटा जैसे इडली का कैसे रहता है उसी तरह से तो यह जावल पिसा हुआ और थोड़ा पानी जो है इसमें मुझे कम लग रहा है क्योंकि इसे हम डालेंगे दूद के अंदर यह दूद मैंने उबलने रखा हुआ है तो दूद उबल ही गया है तो दूद अबल गया है तो इसके अंदर हम डालेंगे यह चावल पिसा हुआ बस ध्यान रखें कि जादा गाड़ा ना होये यह चावल इसमें डाल दिया और अब इसे mix कर लेते हैं ये देखिए इसे कर लिया mix और जैसे जैसे दूद गरम होगा वैसे वैसे गाड़ा होता जाएगा साथ साथ भाई फिर्णी जो है बड़ी कमाल की चीज़ है बड़ी simple है बहुत आसानी से बन जाती है लेकिन खाने बड़ी अच्छे होती है नॉमल चाहे फिर्णी क्यों ना हो उसमें बस सोड़ा सा गुलाब जल या केवडा डला हुआ हो बहुत अच्छी लगती है अब उसके लिए बहाने नहीं होते हैं लेकिन कहीं तेवारों पर बनती है फिर्णी और अलग लग तेवारों पर मैं हाली में एक अपने दोस्त के घर गया इद के मोखे पर क्या फिर्णी बनी थी बहुत ही बड़या फिर्णी तो मैंने सोचा कि ट्रिडिशनल फिर्णी जो है बदाम वगरा डालके केसर बेसर डालके तो बनती है क्यों ना हम स्ट्रॉबरी के साथ में ट्राइ करें तो बस ये दिमाग में आइडिया आया और मैंने का चलिए ये रेसिपी ट्राइ की जाए इससे ज़रा अच्छी तरह से मिक्स कर देता हूं ताकि लंप्स ना पड़ें इसमें अब देखिए ये जो है काफी गाड़ा हो रहा है लेकिन अभी पूरी तरह से ये गाड़ा नहीं हुआ इसमें अभी ये जो है चावल का आटा थोड़ा और डल सकता है डाल कर इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छा ये मिक्स हो कर लिया अब बहुत ज़रूरी चीज है इसमें चीनी डालना तो चीनी स्वाद अनुसार और ध्यान रखिएगा इसमें स्ट्रॉबरी भी डालनी है कई बार मीठी होती हैं कई बार खट्टी होती हैं तो उसके हिसाब से चीनी है वो एड़ेस्ट करनी पड़ती है अगर मीठी है तो चीनी कम अगर खटी है तो चीनी थोड़ी सी जादा ताकि उसकी खटास कवर कर लेए तो ये चीनी डाली हमने और कर लिया मिक्स ताकि चीनी के साथ में ये मेल्ट हो जाए और इसमें आप चाहें तो कुछ मेवे भी डाल सकते हैं बदाम ये लीजिए बदाम सारे इसी में डाल देते हैं और उसके साथ-साथ कुछ बड़े असे खुश्बू और ये जो खुश्बू है ये है इलाईची पाउडर की वो डाल कर इसे मिक्स कर लेते हैं पल हैं, वो तो पक चुके हैं, चीनी घुल चुकी है, तो अब क्या करना है, बस इसे बंद करना है, और देख लेते हैं, चीनी का क्या हाल है, वाह, परफेक्ट, जो स्ट्रॉबेरीज हैं, उनको आप प्यूरे कर सकते हैं, नहीं तो बेस तो यह रहेगा कि आप उसे चॉप कर लें, यह जो स्ट्रॉबरी है, यह लेकर आप इसे रफली इस तरह से, बस फ्रेश स्ट्रॉबरी चॉप कर ली, अच्छा वैसे अगर फ्रेश स्ट्रॉबरी ना मिले तो क्या करें, आप इसको बना सकते हैं स्ट्रॉबरी क्रश से भी लेकिन अगर फ्रेश मिल जाए तो बहुत अच्छा है अच्छा आप इसके बाद इसे थोड़ा ठंडा करना है यह जो हमारे पास फिरनी है यह ठंडी कर लें आप रूम टेंप्रचर पर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है लेकिन बहुत जादा भी ठंडा नही तो कहीं बार ऐसा होता है कि यह सेट हो जाती है इसलिए इसको सेट नहीं होने देना तो अब यह जो स्ट्राबरी है पूरी तरह से थंडा नहीं हुआ है लेकिन कोई बात नहीं है फिर दी तो इसमें यह चॉप्ट फ्रेश इसे मिक्स करें यह लिजे सब को कर दिया मिक्स अच्छी तरह से और ये चावल और स्ट्राबरी साथ में अब ये हो गया तयार लेकिन इसे इस तरह से मज़ा नहीं आएगा इसे अगर आपने परोसना है तो इसे जा ट्रेडिशनली परोसें और उसके लिए मिट्टी के सकोरे ले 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 ये जो मिट्टी के सकोरे हैं इनको पानी के अंदर भीगोएं और फिर पानी में से निकाल दें पानी के अंदर करीब आदा एक घंटा भीगोगा रखें फिर पानी में से निकालें और ये जो फिरनी है इसको डालें इसमें और ये डाल दी इसमें हमने अचाहिए अभी तयार नहीं है क्योंकि इसे अभी उससे पहले इसे तोड़ा इस तरह से फ्लैट कर लें और फिर इसके उपर डालें ये ब्लांच किया हुआ पिस्ता ये देखिए कितना अच्छा लगता है आप चाहें तो इसको सजा भी सकते हैं सजाने के लिए स्ट्रॉबरी ले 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 और स्ट्रॉबरी को आधा काट लेते हैं और ये छिलके के साथ और आप चाहें तो इसका फैन बना सकते हैं किस तरह से ये स्ट्रॉबरी ली इस तरह से इसमें ये लगा दिये चीरे वैसे चोटी चूरी हो तो बहुत अच्छी बात है लेकिन कोई बात नहीं मेरे पास बड़ी चूरी है तो मैं तो कर लूँगा आप घर में चोटी चूरी से करें नोक से इस तरह से ये काट लें और काटने के बाद उंगली से थोड़ा सा इसको दबाएं एक साइड पर कैसे ये लि इसको दबा दिया और इसे आप लेके रख दें इसके उपर वह ये जो है बढ़िया सी बन गई हमारी स्ट्रॉबरी फिलनी है ना बढ़िया सी रेसिपी बहुत सिंपल है बहुत आसान रेसिपी है